अब हम एयर कूल कंडेंसर की बात करते हैं इसके पहले हमने कंडेंसर के बारे में जानकारी कठा की थी उसका वर्गी करण पढ़ा था तो कंडेंसर के वर्गी करण में हमारा पहला जो टाइप है वह है एयर कूल कंडेंसर एर कूल कंडेंसर में जो उस्मा का निस्कासन किया जाता है यानि हीट को रिमूब किया जाता है वो हवा के द्वारा किया जाता है जो हमारा रेफिजरेंट ट्यूप्स में फ्लो होता है उसके चारों और हम हवा का बाखाव करते हैं हवा को फ्लो कराते हैं तो जब हमारी ट्यूब्स में जो रिफिजेंट बह रहा है वो ट्यूब को गरम करता है ट्यूब की गरम होने के वाज़े से ट्यूब का बाहरी सता गरम होता है और फिर बाहरी सता पर हवा जब ट्कराती है हवा गुझरती है उसके पास से तो हवा उसमा अस उसिद कर लेती है इन ट्यूब्स का तापण जैसे अगर रेफिजरेंट उपर से ट्यूब उपर से इंट्रीं कर रहा है तो रेफिजरेंट उसकी डापमान नीचेमेज़ आने पर कम होता जाएगा और उपर जाते हुए एर का तापमान बढ़ता जाएगा या हम यह कह दें कि तापांतर जो दोनों का है वक्रार रहेगा तो अब ये स्किवर्किंग हों पड़ें इसंपे क्या होती है इसमें इस पार्धे तांबह त्रोकि दूली अधिक होती हैं इस पार्धे तांबह उस्थने लेते थ Ismah कि ये दोनों उस्मा के में छेसर फल बढ़ाने के लिए संपर के अरिया काम इस्तेमाल करते हैं पतली पतली प्लीट लागा दे तुंको फिंस कहते हैं यह अलमोल्यूम की बनी होती है मारा कॉंटेक्ट सब्सक्रीश बढ़ जाए कि इसमें सिंगल रो वाले भी कंडेंसर यूज के जाते हैं प्रिटेक ट्यूब की पंग्ती में आगे बढ़ने पर वायुका तापमान बढ़ता जाता है और रेफेजरेंट और वायुक के तापमान के बीच में तापमानतर कम होता जाता है परन्तु मलिटी रो में एकल सिंगल रो है वो अधिक अस्थान गेड़ता है क्योंकि उसमें ज्यादा लगाने पड़ते हैं सिंगल रो कंडेंसर का प्रयोग प्राय कम छमता वाले प्रसित तक निकायों जैसे घरेलियों रफिजरिन सिस्टम फ्रीजर वाटर कूलर रूम एय दोस्ति पक्तियां हो सकती हैं परन्त उच्छे पक्ति वाले कंडेंसर अधिक प्रचलित हैं वायों सित्यत यानि एयर कूल कंडेंसर का मुख्य डिसडवांटेज है कि यह उच्छ संगनित्ता पाने पर कार्य करते हैं जिसके कारण संबीड़क को अधिक कार्य करना पड़ इसकी वज़ाइसे कांप्रेटर को बार बार या ज्यादा अमाउंट में रिफ्जरेंट को बंप करना पड़ता है तो यह हमारा एर कूल करनिसर था जिसका हम जिसका यहां पर डियाग्राम देख सकते हैं इसमें देखिए का जो हमारा रिफ्जरेंट है वो ट्यूप लोकर आया जा रहा है तो यह एक तरीके से एर एक साइड से एर इन हो रही है नीचे से और किनारे से उपर से और रफिजरेंट आ रहा है ट्यूपस में त्यूपस के और प्लेट्स के दिरिए उसमा कादान परतान होता है और हमें ठंडी वायू वायू जो ठंडी वायू है व में परवर्तन होगा पहला होता है डी सुपर हीटिंग दूसरा होगा कंडेंसेशन यह संगनन और तीसरा होता है सब कूलिंग अब यह तीनों वस्थाएं कि एयर और रफिजरेंट के तापमान पर निर्भग करेंगी अगर और से आने वाला रफिजरेंट ड्राइ सेचुरेटर इस्टेट में है तो डी सुपर हीटिंग नहीं होगा तब केवल और केवल कंडेंसर कंडेंसेशन और सब कूलिंग पॉसिबल है लेकिन अगर जो एयर सब्कूलिंग होगा तो यह था हमारा एयर कूल कंडेंसर आगे हम वाटर कूल कंडेंसर की बात करेंगे कैसे कैसे उसमें क्या होता है क्या होती है है एयर कुल करेंसर दो बग़ा में तब कर सकते हैं पहला है कि की सफेमरो और दूसरा है मल् treatments लों przysz डिया होता है कि इसमें कई सारे सिंगल नों लगाने पड़ते हैं और इसकी efficiency होती है मल् तिरो में अस्पेस कम लगता है लेकिन इसकी न्सक्रिक्शंछन एक्सीर में से लिए इसको हम यूज करते हैं लेकिन इसक्रिप्शन सी अच्छी रहती है थेक्यू बेरी मिच